Corporate Radar में आज हमारे साथ बहुत ही खास महमान जुरे हैं Dr. Raji Kumar Gupta, Managing Director GNFC ये हमारे साथ है Sir, बहुत-बहुत स्वागत है Zee Business पर आपका शुक्रिया आज के दिन हमारे साथ जुरने के लिए सबसे पहले जो Festival Season चल रहा है उसकी आपको बधाई भी दे दे और आपसे यही जान लेते हैं क्योंकि जो हाल ही में आपने एंट्री की है FMCG स्पेस की ये पूरा ही स्पेस जो हता है काफी अच्छे समय पर आपने एंट्री की क्योंकि सेकेंड हाफ इस पूरी consumption स्पेस के लिए काफी बहतर माना जाता है किस तरीके की डिमांड और फेस्टिव आउटलुक आप क्या है देखें जेन एफसी मूलता है एक फटलाइजर केमिकल्स और पेट्रो केमिकल्स कंपनी है लेकिन माननी प्रदानमंत्री जीने एक एतियासिक निर्णे लिया 100% नेम कोटिंग जूरिया का तो उस निम कोटिंग यूरिया के चलते जेन एफसी कंपनी ने एक फावर्वर्ड और बैकवर्ट इंटिक्रेशन का बड़ा प्रोजेक्ट लिया हमने हजारों लाखों महिलाओं के मदस से गाउं में लगबग 8-10,000 गाउं में निबोली जो नीम सीड्स होते हैं उनको इखटा करने का काम किया और लगबग पिछले तीन वर्ष में हमने 45,000 टन मतलब 4,5 करोड किलो निबोली नीम सीड्स इखटे किये हजारों टन नीम ओयल बनाया आज हम नीम ओयल जो प्योरे सो प्योर नीम ओयल है हम एक मात्र कंपनी हैं पूरे देश में जो नीम ओयल का बड़े पैमानी पर उतपादन करते हैं नीम ओयल हम दूसरी कंपनियों को भी नीम कोटिंग ओफ यूरिया के लिए हम देते हैं लेकिन जो हमें बचता है neem oil उससे हम forward integration में हमने neem के products मतला हमारा जो FMCG segment है वो बड़ा focused है हमारा FMCG neem based है तो हमने neem soap बनाया, neem hand wash बनाया, neem shampoo बनाया, neem oil का भी marketing कर रहे हैं और neem based pesticide भी बनाया है लगबर 3000 retail outlets में इस वक हमारे products भीक रहे हैं और जो बड़े बड़े chain है, big bazaar है, star bazaar है, उनसे हमने type किया है साथ में e-marketing के लिए भी हम काफी प्रयास कर रहे हैं flip cart है, snap deal है और जो केंदर सरकार के बड़े बड़े जो canteens हैं जिनकी हजारों श्रंकलाएं हैं उनके माध्यम से भी हम ये बेचने का प्रयास कर रहे हैं हमने ये भी लिड़े लिया है कि हम JNFC के company owned and company operated लगबग 30 stores पूरे देश के अंदर एक डिर महीने के अंदर खोलेंगे जिनके अंदर ये नीम के FMCG बिकेंगे तो हमारा लक्षे है कि नीम का जो turnover है चाहेंगे अब इस पूरे ही प्लांट से क्या कुछ उमीद हम कर सकते हैं कितनी capacity कौन-कौन से products यहां से आएंगे और खास तौर पर आपके revenue या financials पर किस तरीके का reflection होगा आगे जाते हैं देखे बानने प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत बड़े दूसरे plant का foundation लेंग किया जो साड़े पांस सो करोड रुपए का di-calcium phosphate का plant है di-calcium phosphate एक ऐसा आवशक तत्व है जो cattle feed जो पशुओं का आहार है उसके अंदर रुपी होता है और गुजरात के अंदर cattle feed की बहुत बड़ी मांग है गुजरात के अंदर cattle feed की बहुत सारी factories है ऐसे दिखा जाए तो लगबग 55 लाख टन cattle feed की मांग गुजरात के अंदर है और इस वक्त लगबग जो production है वो 17-18 लाख टन है तो कहने का मतलब यह है कि cattle feed का जो market है उसकी जो annual growth है growth rate है वो काफी है और उसमें hydrochloric acid बड़ी मात्रा में लगब साड़े 400 टन hydrochloric acid हमें हर रोज प्राप्त होता है तो उसको rock phosphate के साथ मिला कर हम di calcium phosphate का एक project लगा रहे हैं जो विश्व की सबसे बड़ी di calcium phosphate की company है Belgium based Ecofoss उसके साथ हमारा joint venture है तो इससे नकेवल JNFC देश की सबसे बड़ी 2,00,000 di calcium phosphate बनाने बनी company बनेगी 18 महीने में बलके साथ में हमारा जो दहेश का TDI project है उसकी profitability भी बढ़ेगी तो इस वक्त जो HCL है उसके disposal के लिए एक बाग 5,000 रुपे हमें खर्च करने पड़ते हैं जबके di calcium phosphate जब बनेगा तो HCL हमें 5,000-6,000 रुपे पर टन का मुनाफ़ा देगा तो ये बड़ा एक win-win situation का project है जो माने परधान मंत्री जी के करकमलों से शिलानियास हुआ इसके लावा माने परधान मंत्री जी ने एक बड़े जो extraction plant है नीम सीड्स का extraction plant सर अभी आप viewers को ये भी समझाए कि किस तरीके से अभी आपका revenue mix है हमने अभी ये देखा आपके बताया कि किस तरीके से अब आपने FMCG products को लाया है और बड़े retail chains में आप उनको introduce भी कर रहे हैं अब जो हाल ही में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने शिला नयास किया है यहाँ से जो products होंगे साथ ही आपका chemical कारोबार, TDI कारोबार इन सब का revenue mix बताईए देखे जी निफसी कंपनी याँ से 40 वर्ष पहले जब स्थापित हुई थी तो मुखित है ये कंपनी एक fertilizer कंपनी थी लेकिन धीरे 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 chemicals और petrochemicals के काफी plant लगबग 20 जितने 20 plants लगाए गए जिसमें formic acid, acetic acid, methanol, ethyl acetate और WNA, CNA, concentrated nitric acid ये सब plants बने तो आज की तारीख में fertilizer हम बनाते हैं लगबग 7 lakh ton urea हम बनाते हैं और 2 lakh ton ammonium nitrate phosphate बनाते हैं लगबग 1.5 million ton हम chemicals और petrochemicals बनाते हैं तो revenue mix में इस वक्त जो जादा जुकाँ है वो chemicals और petrochemicals में है fertilizer एक किसानों के लिए चीज़ है और जिसको केंदर सरकार सबसीडाइस करती है तो वो हमारा मुख्य business है और उस लक्षे से हम कभी विचलित नहीं होते हैं लेकिन साथ में कंपनी को progress करने के लिए उसको आगे बढ़ाने के लिए chemicals और petrochemicals का धीरे धीरे विकास हो रहा है हम देश में ही नहीं साउथ इस्ट एशिया में सबसे बड़ी कंपनी है और जिसका बड़ा fast expanding market है जो विच्व के अंदर सिर्फ 3-4 देशों के अंदर पैदा होता है और pew form के अंदर essential ingredient होता है आज की तारीक में हमारा लगबग 66 जितने देशों में TDI निर्यात होता है और इससे काफी अच्छे revenue आते हैं आज की तारीक में विच्व के अंदर बड़ी जबदस्त मांग है पूरे एफरिका के continent के अंदर हम लगबग 40 देशों में ये TDI का निर्यात करते हैं और कुछ market में से समाचार आ रहे हैं कि योरोप की कुछ company हैं जो TDI बनाती थी उनके हाँ बड़े serious quality के issues खड़े हुए है तो अब हम योरोप के market को भी धीरे-धीरे cover करने के कोशिश करेंगे आल राइट तो expansion बड़े तोर पर हो रहा है और अब बड़े developed markets में भी company की जाने की योजना है सर जैसे जैसे आपसे बात कर रहे हैं आपको ये भी बता दें कि GNFC का share जो है दिनके उश्टम स्तरों पर पहुँच गया है साड़े तीन परसेंट उपर इस वक्त कामकाच कर रहा है लगातार पिछले दस दिनों में हमने देखा है इस शैर में लगातार तेजी देखने को मिली है और बीते एक साल का भी अगर आप performance देखेंगे तो 100% से ज्यादा return GNFC ने अपने shareholders को दिया भी है सर इसी तरीके की strong performance company के fundamentals में भी हमने देखी है और आपसे यही जानना चाहते है कि FY18 के लिए अब top line और bottom line outlook आपकी तरफ से क्या है कुछ internal targets अगर आपने set किया है साथी हमने यह भी आपसे सुना है कि FY18 तक एक zero debt company बनने की आपकी उन्मान है तो क्या वो भी लक्ष पाएंगे आप पूरा कर पाएंगे FY18 तक देखिए यह मैंने बार-बार कहा है और मेरी AGM के अंदर भी मैंने कई बार कहा है आपके दर्शकों के माध्यम से भी मैं यह बताना चाहूँगा कि देखिए हम एक government controlled company है हम किसानों के हित में काम करते हैं और हम देश के लिए industrial production जो है chemicals और petrochemicals का वो बढ़ाते हैं तो share price और share market जब हम काम करते हैं और जब हम production करते हैं तो हमारे लक्षी में नहीं होता वो एक buy product है वो एक market का perception है कि company की जो strong उसके fundamentals हैं और company जो progress कर रही है उसके response में share market या आपके जैसे बड़े-बड़े analyst जो है वो react करते हैं लेकिन हमारे केंदर बिंदू में कभी share price नहीं होता है लेकिन साथ में company की जो rating है internal rating वो crystal और एकराद दोनों ने बढ़ाई है हम लोगों का लक्षी ये है कि हमारे जो long term debts है वो 888 करोड थे पिछले वर्ष के अंत में और हमारा working capital exposure लगबग 1100 करोड था तो working capital exposure इस वक्त लगबग 300 करोड से कम हमारा हो गया है और long term debts को भी हमारी बहुत ही सुनिश्चित योजना है कि हम जल्दी से जल्दी उसको पूरा करें और इस वर्ष के आंत तक हमारा लक्ष है कि हम एक debt free company बने और उस लक्ष की तरह बहुत ही हम निश्चित एक strategy के साथ में आगे बढ़ रहे हैं बिल्कुल सर आपके products की अगर बात करें तो ज्यादा दाए products premium segment में है तो यहाँ से जाना चाहते हैं कि कि किस तरीकी margins अभी आप enjoy करते हैं और आगे चाहते हुए margin picture कैसी लग रही है देखे chemical जहां तक fertilizer का सवाल है मैंने आपको पहले भी कहा कि fertilizer एक control sector है हमारा जो मुख्य fertilizer है यूरिया है वो control है उसका price के इन सरकार तेक करती है बाकिका difference जो है तो company उसको एक minimum margin लेकर ही marketing करती है तो fertilizer segment के अंदर एक limited margins होते हैं लेकिन chemical segment के अंदर जो पिछला trend है पिछले 2 महिने का वो बहुत ही बड़ा सुनिश्चित upward trend है लगबग 10 से 25% prices सभी chemicals के international market में और national market में बढ़े हैं मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि जो TDI हमारा prime product है उसका highest ever price realization domestic market में इस वक चल रहा है और international market में भी जो problems अभी हूँ हैं दूसरी company में उसको देखकर यह लगता है कि काफी upward trend इसके price realization में आएगा तो यह वर्ष में लगबग आने वाले तीन-चार महिनों में हम काफी steady price देख रहे हैं राइट सर आप से ये भी जाना चाहते हैं कि हाली में सरकार ने कुछ बड़े कदम लिये हैं खास तोर पर reforms के front पर GST को launch कि अब 3-3 महीने हो चुके हैं आप से जाना चाहेंगे कि खास तोर पर आपके sector में अभी तक का performance किस तरीके करा है GST के आने के बाद कुछ hurdles होई या फिर अब यहां से जाते हुए एक improvement देखने को मिल सकता है देखे सरकार के जो पिछले 7-8 महीने के दो महत्व के निर्णे हैं उसमें GNFC ने बड़ा अच्छा काम किया है पहला निर्णे था डियमोनिटाइजेशन का तो GNFC देश की एक मातर पहली ऐसी कंपनी बनी कि जिसने fertilizer का जो sale है वो cashless माध्यमों से किया और आज की तारीख तक लगबग ढ़ाई लाग किसानों ने GNFC के अलग-अलग retail हजारों retail stores से लगबग 100 क्रोड की fertilizer cashless माध्यमों से खरीदी है और उसमें हमने उनको incentive भी दिया है तो cashless जो transactions है और जो एक digital economy की मानिय प्रधान मंतरी जी के परिकल्पना है उसमें GNFC कंपनी ने काफी कुछ काम किया और बड़ी हमें सफलता हासिल हुई साथ में हमने अपना जो township है जिसमें लगबग 5-6,000 लोग रहते हैं 10-15,000 रोज आते हैं वो पहला cashless township हमने बनाया और अब उसी की तर्स पर हम GNFC कंसल्टेंसी दे रहे हैं मदद दे रहे हैं और लगबग देश के लगबग 100 township हमने इस वक्त less cash अत्वा cashless township बनाये हैं साथ में GST का जहां तक प्रिशन है तो GST में हम बिलकुल integrate हो चुके हैं GST का कोई negative impact GNFC कंपनी को उपर नहीं है शायद मैं यह कहूंगा कि 1-2% positive impact GNFC की balance sheet पर आता है चलिए तो 1-2% positive impact जरूर देखने को मिला है आखिर में सर आपको दिवाली की बहुत बहुत शुब कामना है Zee Business की पूरी टीम की ओर से और आप से जाना चाहेंगे कि हमारे viewers के लिए Zee Business के viewers के लिए दिवाली पर आपका क्या message है देखें दिवाली पर हमारा ये message है के हम सभी कंपनिये जो राज्य सरकार और भारे सरकार के द्वारा नियंतरित हैं और जिनको हम लोग चला रहे हैं हम देश के किसानों के लिए देश के consumers के लिए और केन सरकार के निर्देश में राज्य सरकार के support से मानिय प्रधानमंत्रीजी की जो परिकल्पना है उसको आगे बढ़ाते हुए हम देश के विकास के लिए हम कुछ काम कर रहे हैं आप सभी को मेरी तरफ से मेरी कंपने में काम करने वाले साड़े 5000 कर्मचारियों और अधिकारियों के तरफ से और मेरे सभी शेयरोडर्स को मेरा बहुत-बहुत प्यार और बहुत-बहुत सुखकामना है तांकियो बेरी माथ सर जुड़ने के लिए आज के इस खास मौके पर बहुत-बहुत शुक्रिया इन सभी बातों पर वाचीत करने के लिए